In this tutorial I will show you how to speed up Windows 10। Speed up Windows 10 करने के लिए इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करें, किस तरह हम माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ की स्पीड को इंक्रीज कर सकते हैं। सबसे पहले हमने माई कंप्यूटर पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ पर अप्लाई करना है और चेक करना है इंस्टॉल्ड रैम को। इस बॉक्स में हमने फाइंड करना है कि आपकी इंस्टॉल्ड रैम कितनी है, तो सिक्स जी बी है यहाँ पर। इसको मिनिमाइज़ करेंगे। मिनिमाइज़ करने के बाद सिंपल सा प्रोसेस है, आपने टास्क बार पर राइट क्लिक करके टास्क मैनेजर पर अप्लाई करना है। टास्क मैनेजर के बॉक्स में हमने टॉप पर फाइंड करना है performance और मेमोरी, और बॉटम में फाइंड करना है कैशेड। तो हमारी सिक्स जी बी में से टू जी बी यूज्ड है, तो हमने क्या करना है, अपने ब्राउज़र को ओपन करना है और इसकी सर्च में हमने ये लिंक को पेस्ट करना है, यानी कि आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, इस लिंक को कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट करना है। तो जैसे ही कंट्रोल वी करके यहाँ पर पेस्ट करके इंटर करेंगे तो RAMMap वर्जन 1.6.1 इसको हमने डाउनलोड करना है। तो जैसे ही हम इसको डाउनलोड करेंगे, डाउनलोड के बटन पर क्लिक करेंगे बॉटम में, तो फाइल ऑटोमेटिकली हमारे पास डाउनलोड हो जाएगी। जस्ट अब हमने क्या करना है, इसके फोल्डर को ओपन करना है। तो सिंपल इसको हम ओपन करेंगे। तो जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो ये फाइल हमारे पास ओपन हो जाएगी, यानी कि ये रेयर फाइल है या विन जिप फाइल होगी। आपने राइट क्लिक करके इसको एक्सट्रैक्ट करना है, तो एक्सट्रैक्ट ऑल करेंगे और जस्ट हमने एक्सट्रैक्ट के बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पर हमने रिप्लेस करना है, क्योंकि मैंने पहले ही इसको डाउनलोड किया था तो इसी वजह से हम इसको रिप्लेस कर देंगे। तो आपने क्या करना है, जस्ट नेक्स्ट करना है, तो फाइल एक्सट्रैक्ट होके डेस्कटॉप पर अपीयर हो जाएगी। अब हमने क्या करना है, RAMMap पर डबल क्लिक करके इसको ओपन करेंगे। तमाम जितने भी बॉक्स हैं उनको हमने मिनिमाइज़ करना है। तो जैसे ही ये हमारे पास ओपन होगा, यहाँ पर हम देख सकते हैं हमारी जो इंस्टॉल्ड रैम है टू जी बी है। अब हमने क्या करना है, इसको फ्री करना है। तो जैसे ही RAMMap हमारे पास अपीयर होगा तो टॉप पर हमने फाइंड करना है। यहाँ पर अगर हम देखें तो फर्स्ट ऑफ ऑल जो, अ, कैशेड मेमोरी है वो ऑक्यूपाइड है टू जी बी, एम्प्टी करना है और लिस्ट में फाइंड करना है स्टैंड बाय लिस्ट। तो एम्प्टी स्टैंड बाय लिस्ट को हमने सेलेक्ट करना है और यहाँ पर हम देख सकते हैं जो कैशेड मेमोरी थी, जो टू जी बी हमारी ऑक्यूपाइड थी, वो फ्री हो चुकी है। तो इससे क्या होगा, हमारे पीसी की जो स्पीड है काफ़ी फास्ट होने वाली है। इन तमाम बॉक्स को क्लोज करने के बाद अब सिंपल हमने क्या करना है, अपने ब्राउज़र को ओपन करना है। ये हमारा जो ब्राउज़र है ये भी हमारी रैम या कैशेस को यूज़ करता है और जंक फाइल प्रोड्यूस करता है। अब हमने क्या करना है, इसकी सेटिंग में आना है। तो जैसे इसकी सेटिंग पर अप्लाई करेंगे और लेफ्ट साइड पर हमने फाइंड करना है अपीयरेंस, और इसके ऊपर अगर हम देखें तो हमारे पास है performance. तो performance को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर performance के बॉक्स में हमने इनेबल और डिसेबल के बटन को इनेबल करना है। इससे क्या होगा, हम जितने भी मेमोरी के टैब जो हैं या जितने भी हम टैब्स यूज़ करते हैं उसमें जो मेमोरी है वो यूज़ नहीं होगी। बेसिकली हमारी जो रैम है वो फ्री रहेगी अगर हम इस टैब को यूज़ नहीं करते। और यहाँ पर हमने पावर को भी ऑन करना है, यानी कि ट्वेंटी परसेंट पर इसको हमने सेलेक्ट करना है। तो जैसे ही हम इसको ट्वेंटी परसेंट पर सेलेक्ट कर लेंगे, हमारे पीसी की जो स्पीड है काफ़ी फास्ट हो जाएगी और रैम प्रोसेसर जो है हमारा सही तरह से वर्क करेगा। तो ये सिंपल सा मेथड था इसको फास्ट करने का। विंडो प्लस आर करने के बाद रन कमांड में हमने टाइप करना है Cleanmgr।
और कीबोर्ड से इंटर प्रेस करना है या ओके प्रेस करना है। तो जैसे ही हम ये कर लेंगे, इसके बाद हमने ओके करना है और सी ड्राइव को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर प्रोसेसिंग जो है वो ऑटोमेटिकली कंटिन्यू रहेगी। जस्ट हमने कुछ देर वेट करना है और यहाँ पर जितने भी टिक हैं उनको हमने जो अनटिक हैं उनको टिक करना है। जैसे ही हम इसको अनटिक कर लेंगे, जस्ट हमने डाउनलोड फोल्डर को अनटिक करना है और डिलीट फाइल करना है। तो सिंपल सा मेथड है इसको करने का। इससे क्या होगा, तमाम जितनी भी जंक्स फाइल हैं वो हमारे पीसी से रिमूव हो जाएंगी, जितनी भी कैशेज फाइल्स हैं, और रैम प्रोसेसर जो है वो सही तरह से वर्क करेगा। इसके बाद हमने सर्च में आना है और सर्च में टाइप करना है C M D command prompt. तो जैसे ये टाइप कर लेंगे और टॉप पर हमने सिलेक्ट करना है रन एज ए एडमिनिस्ट्रेटर, तो इसको हमने क्लिक करना है। तो जैसे ही हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे एक ब्लैक विंडो हमारे पास अपीयर होगी। इसको हम थोड़ा सेट कर लेते हैं। सेट करने के बाद हमने क्या करना है, वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ से हमने इस कमांड को कॉपी करना है। तो मेमोरी यूजेज को हमने चेंज करना है। बेसिकली यहाँ पर जो हमारे पास माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ में मेमोरी यूज़ होती है वो मेमोरी यूजेज वन होती है, तो हमने इसको टू में कन्वर्ट करना है। सिंपल हमने यहाँ पर क्लिक करना है, तो हम यहाँ पर देख सकते हैं मेमोरी यूजेज टू में कन्वर्ट हो चुकी है। इससे भी हमारे पीसी की स्पीड काफ़ी फास्ट होने वाली है। ये सिंपल मेथड था। इसके बाद जो सेकंड कमांड है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपने पावर सी एफ जी कमांड को कॉपी करना है जिसमें हमारे पास ऑफ लिखा है, यानी कि फर्स्ट वाली, इसको आपने कॉपी करना है और इस ब्लैक विंडो में पेस्ट करना है। तो जैसे इस ब्लैक विंडो में पेस्ट करेंगे और इंटर के बटन पर प्रेस करेंगे, इससे क्या होगा, हाइबर फाइल जो है वो डिसेबल हो जाएगी। इससे भी हमारी सी ड्राइव में स्पेस काफ़ी रहेगी और हमारे पीसी की जो स्पीड है काफ़ी बेहतर रहेगी। इन तमाम सेटिंग को करने के बाद अब हमने सिंपल क्या करना है, अपने पीसी को रीस्टार्ट करना है। सिंपल हमने स्टार्ट के बटन पर क्लिक करना है, पावर में आना है और रीस्टार्ट पीसी करना है। इससे तमाम सेटिंग अपडेट हो जाएंगी।